Hello student, welcome to C R International School online classes. बेटा how are you? I hope you all are fine and safe at home. बेटा हम कक्षा सातवीं विषय हिंदी में पाठ पंद्रह चौसर का खेल और द्रौपदी की व्यथा पढ़ रहे थे और इसमें अभी तक क्या बताया था, जो विदुर है वो युधिष्ठिर के पास खेल का निमंत्रण लेकर आते हैं। युधिष्ठिर कहते हैं कि चाचा जी चौसर का खेल अच्छा नहीं है, इससे झगड़े उत्पन्न होते हैं और विदुर उन्हें समझाते हैं। फिर भी राजवंशों की नीति के अनुसार जो जब कोई निमंत्रण देने आता है तो उसे स्वीकार अस्वीकार नहीं किया जाता और वहां पर जाकर उनका खेल शुरू होता है। और धीरे धीरे जो युधिष्ठिर है वो अपना रथ, हाथी, घोड़ा, भेड़, बकरियां, बकरियां, गाय सब दांव पर लगा देते हैं। फिर दांव पर वो यहाँ तक कि वह अपने भाइयों को भी दांव पर लगा देते हैं और उसके बाद उन वह द्रौपदी को दांव पर लगाने के लिए बोलते हैं। बेटा अपनी बुक ओपन कीजिए, अब हम आगे रीडिंग करते हैं। लोग बोले, छी छी, कैसा घोर पाप है। कुछ ने आंसू बहाए, कुछ लोग परेशानी के मारे पसीने से तरबतर हो गए। दुर्योधन और उसके भाइयों ने बड़ा शोर मचाया, पर युयुत्सु नाम का धृतराष्ट्र का एक बेटा शोक संतप्त हो उठा। युयुत्सु कौन था? धृतराष्ट्र का एक बेटा था और ठंडी आवर कर उसने सिर झुका लिया। शकुनी का, का पासा फेंक कर कहा, यह लो, यह बाजी भी मेरी ही रही। बस फिर क्या था, दुर्योधन ने विदुर को आदेश देते हुए कहा, आप सभी रनवास में जाइए और द्रौपदी को यहाँ ले आए, उससे कहे कि जल्दी आए। दुर्योधन ने विदुर को आदेश दिया। विदुर बोले, मूर्ख नाहक क्यों मृत्यु को न्योता देने चला है? अपनी विषम परिस्थिति का तुम्हें ज्ञान नहीं है। दुर्योधन को यों फटकारने के बाद विदुर ने सभासदों की ओर देखकर कहा, अपने को हार चुकने के बाद युधिष्ठिर को कोई अधिकार नहीं था कि वह पांचाल राज की बेटी को दांव पर लगाए। विदुर की बातों से दुर्योधन बौखला उठा। अपने सारथी प्रातिकामी को बुलाकर कहा, विदुर तो हमसे जलते हैं और पांडवों से डरते हैं, रनवास में जाओ और द्रौपदी को बुला लाओ। आज्ञा पाकर प्रातिकामी रनवास में गया और द्रौपदी से बोला, द्रुपदराज की पुत्री चौसर के खेल में युधिष्ठिर आपको दांव में हार बैठे हैं, अब आप राजा दुर्योधन के अधीन हो गई है। राजा की आज्ञा है कि अब आपको धृतराष्ट्र के महल में दासी का काम करना है, मैं आपको ले जाने के लिए आया हूँ। सारथी ने जुए के खेल में जो कुछ हुआ था उसका सारा हाल कह सुनाया।
यह प्रतिकामी प्रातिकामी से बोली, रथवान, जाकर उस हारने वाले जुए के खिलाड़ी से पूछो कि पहले वह आपने को हारे थे या मुझे। सारी सभा में यह प्रश्न उनसे करना और जो उत्तर मिले वह मुझसे आकर बताओ, उसके बाद मुझे ले जाना। प्रातिकामी ने जाकर भरी सभा के सामने युधिष्ठिर से वही प्रश्न किया जो द्रौपदी ने उसे बताया था। इस पर दुर्योधन ने प्रातिकामी से कहा, दुर्योधन से जाकर कह दो कि वह स्वयं ही आकर अपनी पत्नी से यह प्रश्न कर ले। प्रातिकामी दोबारा रनवास में गए और द्रौपदी के आगे झुककर बड़ी नम्रता से बोले, देवी, दुर्योधन की आज्ञा है कि आप सभा में आकर स्वयं ही युधिष्ठिर से प्रश्न कर ले। ये किसकी आज्ञा है? दुर्योधन की। द्रौपदी ने कहा, नहीं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी। अगर युधिष्ठिर जवाब नहीं देते हैं तो सभा में जो सज्जन विद्यमान हैं उन सबको तुम मेरा प्रश्न जाकर सुनाओ और उसका उत्तर आकर मुझे बताओ। प्रातिकामी लौटकर फिर सभा में गया और सभासदों को द्रौपदी का प्रश्न सुनाया। यह सुनकर दुर्योधन जल्ला उठा। अपने भाई दुशासन से बोला, दुशासन, यह सारथी भीमसेन से डरता मालूम होता है। किससे कहा? दुशासन। तुम ही जाकर उस घमंडी औरत को ले आओ। किसको लाने के लिए कहा? द्रौपदी को और दुशासन के द्वारा। दुरात्मा दुशासन के लिए अच्छी बात और क्या हो सकती है? उसने द्रौपदी के गुथे हुए बाल बिखरे बिखेर डाले, गहने तोड़ फोड़ दिए और बाल बलपूर्वक घसीटता हुआ सभा की ओर ले जाने लगा। द्रौपदी विकल हो उठी। द्रौपदी की ऐसी दीन अवस्था देखकर धृतराष्ट्र के एक बेटे विकर्ण को बड़ा दुख हुआ। उससे रहा नहीं गया। वह बोला, उपस्थित वीरों सुनिए, चौसर के खेल के युधिष्ठिर को धोखे से बुलावा दिया गया था। वह धोखा खाकर इस जाल में फंस गए और अपनी स्त्री तक की बाजी लगा दी। यह सारा कार्य न्यायोचित नहीं है, यानी कि न्याय के उचित नहीं है। दूसरी बात यह है कि द्रौपदी अकेले युधिष्ठिर की ही पत्नी नहीं, बल्कि वह पाँचों पांडवों की पत्नी है, इसलिए उसको दांव पर लगाने का अकेले युधिष्ठिर को कोई हक नहीं था। इसके अलावा खास बात यह है कि एक बार जब युधिष्ठिर खुद को ही दांव में हार गए थे तो उसको द्रौपदी की बाजी लगाने का अधिकार ही क्या था। मेरी एक और आपत्ति यह है कि शकुनी ने द्रौपदी का नाम लेकर युधिष्ठिर को बाजी लगाने के लिए उकसाया था। किसने उकसाया था? शकुनी ने। शकुनी कौन था? दुर्योधन का मामा। लोगों ने चौसर के खेल के जो नियम बना रखे हैं यह उनके बिल्कुल विरुद्ध है। इन सब बातों के आधार पर मैं इस खेल को नियम विरुद्ध ठहराता हूँ। मेरी राय में द्रौपदी नियम पूर्वक नहीं जीती गई। युवक विकर्ण के भाषण से वहां उपस्थित लोगों के विवेक पर से भ्रम का पर्दा हट गया। सभा में बड़ा कोलाहल मच गया। यह सब देखकर कर्ण उठ खड़ा हुआ और क्रुद्ध होकर बोला, विकर्ण, अभी तुम बच्चे हो। कौन बोला? कर्ण। सभा में इतने बड़े बूढ़े होते हुए तुम कैसे बोल पड़े? तुम्हें यहाँ बोलने और तर्क वितर्क करने का कोई अधिकार नहीं है। यह देखकर दुशासन द्रौपदी के पास गया और उनका वस्त्र पकड़कर खींचने लगा।
जो जो वह खींचता गया तो तो वस्त्र भी बढ़ता गया। अंत में खींचते खींचते दुशासन की दोनों भुजाएँ थक गई और हाँफता हुआ वह थकान से चूर होकर बैठ गया। किसने खींचा वस्त्र? दुशासन ने। सभा के लोगों में कपकपी सी फैल गई और धीमे स्वर में बात होने लगी। इतने में भीमसेन उठा। उसके होठ मारे क्रोध के फड़क रहे थे। ऊँची स्वर में उसने यह भयानक प्रतिज्ञा की, उपस्थित सज्जनों, मैं शपथ खाकर कहता हूँ, जब तक भारत वंश का बट्टा लगाने वाले इस दुरात्मा दुशासन की छाती चीर न डालूँगा, तब तक इस संसार को छोड़कर नहीं जाऊँगा। भीमसेन की इस प्रतिज्ञा को सुनकर उपस्थित लोगों के हृदय भय के मारे थर्रा उठे। किसने प्रतिज्ञा की? भीम ने। इन सब लक्षणों से धृतराष्ट्र ने धृतराष्ट्र ने समझ लिया कि यह सब ठीक नहीं हुआ। उन्होंने अनुभव किया कि जो कुछ हो चुका है उसका परिणाम शुभ नहीं होगा, यह उनके पुत्रों और कुल के विनाश का कारण बन जाएगा। उन्होंने परिस्थिति को संभालने के इरादे से द्रौपदी के बड़े बड़े प्रेम से अपने पास बुलाया और शांत किया, सांत्वना दी। उसके बाद वे युधिष्ठिर की ओर मुड़कर बोले, युधिष्ठिर, तुम तो अजात शत्रु हो, उदार हृदय के भी हो। दुर्योधन की इस कुचाल को क्षमा करो और इन बातों को मन से निकाल दो और भूल जाओ। अपना राज्य, संपत्ति आदि सब ले जाओ, इंद्रप्रस्थ जाकर सुखपूर्वक रहो। धृतराष्ट्र की इन मीठी बातों को सुनकर पांडव के दिल शांत हो गए और यथोचित अभिवादनादि के उपरांत द्रौपदी और कुंती सहित सब पांडव इंद्रप्रस्थ के लिए विदा हो गए। पांडवों के विदा हो जाने के बाद कौरवों में बड़ी हलचल मच गई। पांडवों के इस प्रकार अपने पंजे से साफ निकल जाने के कारण कौरव बड़ा क्रोध प्रदर्शन करने लगे और दुशासन तथा शकुनी के उकसाने पर दुर्योधन पुनः अपने पिता धृतराष्ट्र के सिर पर सवार हो गए। कौन हो गया सवार? दुर्योधन। और पांडवों के खेल के लिए एक बार और बुलाने को उनको राजी कर लिया। युधिष्ठिर को खेल के लिए बुलाने को फिर दूत भेजा गया। पिछली घटना के कारण दुखी होते हुए भी युधिष्ठिर को यह निमंत्रण स्वीकार करना पड़ा। युधिष्ठिर हस्तिनापुर लौटे और शकुनी के साथ फिर चौपड़ खेला। इस बार खेल में यह शर्त थी कि हारा हुआ दल अपने भाइयों सहित बारह वर्ष तक वनवास करेगा। क्या शर्त थी इस बार? कि अगर जो हार जाएगा वह अपने भाइयों के साथ बारह वर्ष तक वनवास करेगा और उसके उपरांत एक वर्ष अज्ञातवास में रहेगा। यदि इस एक वर्ष में उनका पता चल जाएगा तो उन सबको बारह वर्ष का वनवास फिर से भोगना होगा। इस बार भी युधिष्ठिर हार गए और पांडव अपने किए वादे के अनुसार वन में चले गए।